देश की राजनीति में अयोग्य लोगों की कोई कमी नहीं है। हालाँकि जब राजनीति में सभ्य, शिक्षित, अनुभवी और कूटनीति में मंजे हुए खिलाड़ी शामिल होते हैं तो राजनीति और लोकतंत्र का स्तर ही अपने नए आयाम पर पहुँच जाता है। ऐसा ही कल ट्विटर पर देखने को मिला जब देश के विदेश मंत्री और पूर्व राजनयिक S Jaishankar ने अपने तथ्यों के बाणों से Rahul Gandhi के सवालों का चीरहरण कर डाला। Rahul Gandhi की गलती सिर्फ इतनी थी कि उन्होंने अपने स्टाइल में बिना तथ्य और आधार के ही देश की विदेश नीति पर सवाल उठाया था। Rahul Gandhi ने Twitter पर एक वीडियो पोस्ट करते हुए देश की विदेश नीति को फेल बताया था। जवाब में S Jaishankar ने Rahul Gandhi की धज्जियाँ उड़ा दी। 17 जुलाई को Rahul Gandhi ने अपने वीडियो संदेश में सरकार पर निशाना साधते हुए कहा था कि पिछले छह साल में भारत विदेश नीति और अर्थव्यवस्था के संबंध में परेशान और बाधित रहा। गांधी ने वीडियो में अपने विचार रखे कि क्यों चीन आक्रामक हो गया है और आरोप लगाया कि मोदी सरकार के दौरान कमजोर विदेश नीतियों के चलते देश कमजोर हुआ है। बस इसके बाद जो हुआ वो देखने लायक था। विदेश मंत्री ने Rahul Gandhi को आड़े हाथों लेते हुए Twitter पर एक लंबा चौड़ा थ्रेड पेश किया। अपने थ्रेड में उन्होंने Rahul Gandhi के हर सवाल का तथ्यों के साथ शानदार जवाब दिया। S Jaishankar ने कहा, Rahul Gandhi ने विदेश नीति पर सवाल पूछे हैं। यहाँ पर कुछ उत्तर हैं। हमारा महत्वपूर्ण गठजोड़ मजबूत हुआ है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कद बढ़ा है। अमेरिका, रूस, यूरोप, जापान के साथ शिखर वार्ता और अनौपचारिक बैठकें होती रहती हैं। चीन के साथ हम राजनीतिक रूप से अधिक बराबरी के स्तर पर बात करते हैं। विश्लेषकों से पूछें। विदेश मंत्री ने आगे ट्वीट किया, भारत अब अधिक खुले मन से चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा, चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, दक्षिण चीन सागर और संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषित आतंकवादियों के बारे में बातें करता है। इस बारे में मीडिया से पूछें। पूर्व राजनयिक ने कहा, कुछ तथ्य हमारे पड़ोसियों के बारे में भी हैं। श्रीलंका और चीन के बीच 2008 में हम्बनटोटा बंदरगाह को लेकर समझौता हुआ था। उनसे पूछे जो इससे निपट रहे थे। जयशंकर यहीं नहीं रुके, अगले ट्वीट में उन्होंने कहा, मालदीव के साथ कठिन संबंध, जब 2012 में भारत राष्ट्रपति नाशीद की सरकार को गिरता देख रहा था और चीजें बदली हैं। हमारे कारोबारियों से पूछें। बांग्लादेश के बारे में जयशंकर ने कहा कि 2015 में भू सीमा मुद्दा सुलझाने के बाद अधिक विकास और परागमन का मार्ग प्रशस्त हुआ है। अब वहां आतंकवादियों के लिए पनाहगाह नहीं है। हमारे सुरक्षा बलों से पूछें। इसी प्रकार जयशंकर ने अपने अगले ट्वीट्स में समझाया कि कैसे नेपाल में 17 साल के बाद प्रधानमंत्री की यात्रा होती है। ऊर्जा, ईंधन, अस्पताल, सड़क सहित अनेक विकास परियोजनाएँ बढ़ती हैं, उनके नागरिकों से पूछें।
उन्होंने कहा कि भूटान अब भारत को एक मज़बूत सुरक्षा और विकास भागीदार पाता है। अब वह 2013 के विपरीत अपनी रसोई गैस के बारे में चिंता नहीं करते, भूटान के परिवारों से पूछें। आखिरी में जयशंकर ने पाकिस्तान के मुद्दे पर Rahul Gandhi पर चुटकी लेते हुए कहा, पाकिस्तान के साथ निश्चित तौर पर एक तरफ़ बालाकोट और उरी तो दूसरी तरफ़ शर्म अल शेख, हवाना और 26 ग्यारह के बीच अंतर है। इस बारे में स्वयं से पूछें। इस प्रकार जयशंकर ने अपने तथ्यों से Rahul Gandhi के आधारहीन आरोपों का जनाजा निकाल दिया। यूपीए के समय भारत की विदेश नीति कितनी घटिया थी, उसका अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि वर्ष 2013 में चीनियों ने गैर कानूनी तरीके से भारत की 640 स्क्वायर किलोमीटर ज़मीन पर कब्जा जमा लिया था और भारत सरकार कुछ नहीं कर पाई थी। विदेश नीति और कूटनीति पर जयशंकर से ज्ञान पाकर अब Rahul Gandhi शायद ही कभी विदेश नीति पर ऐसे आधारहीन आरोप लगाने की हिम्मत करेंगे।